Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the daily current affairs of 8th of February 2023। तो गाइस आज है तारीख 8 फरवरी 2023 और है वेडनेसडे। आज की तारीख से जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs बनेंगे उन सभी Current Affairs को हम यहाँ पर डिटेल से डिस्कस करेंगे। ये वीडियो यूपीएससी और स्टेट पीएससी के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। तो चलो शुभ आरंभ करते हैं। बट आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, हर रोज़ मॉर्निंग में राइट टाइम 5 बजे ये वीडियो इसी चैनल पर मिल जाता है। तो आज कौन-कौन समय पर प्रेजेंट हो चुका है नीचे लाइव चैट में ज़रूर से इसके बारे में बताना। बाकी इस पर्टिकुलर लेक्चर में हम लोग मेजरली Indian Express के ऊपर फोकस करते हैं, लेकिन उसके साथ साथ जो भी इंपॉर्टेंट सोर्सेस हैं जैसे कि हमारे पीआईबी, डाउन टू अर्थ और लाइव मिंट जैसे इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स को बैकग्राउंड इन्फॉर्मेशन के साथ में कवर करते हैं। और मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट वीडियो का जो है वो बिल्कुल एंड में है, यानी कि वीडियो का अंत आपको बिल्कुल छोड़कर नहीं जाना है। छोड़कर जाते हो तो बहुत बड़ी गलती करने वाले हो, क्योंकि जितना भी कुछ आप पूरे लेक्चर में पढ़ोगे उसका एक टेस्ट लिया जाएगा वीडियो के अंत में। उस टेस्ट को अटेम्प्ट करना है और आपका जितना भी स्कोर आएगा उतना नीचे कमेंट सेक्शन में लिखना है। डेली बेसिस पर बहुत सारे लोग यहाँ पे उस टेस्ट को अटेम्प्ट कर रहे हैं, स्कोर अपना नीचे कमेंट सेक्शन में लिख रहे हैं। इस लेक्चर का अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो क्या करना है, सबसे पहले टेलीग्राम डाउनलोड करना, वहाँ पे जाके Deepak Yadav Education यूपीएससी लिखना, आपको ये वाला चैनल मिलेगा। यहाँ से आप डेली बेसिस पर इस लेक्चर के पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हो। साथ ही साथ में अगर आप मेरे साथ में पर्सनली कनेक्ट करना चाहते हो तो उसके लिए इंस्टाग्राम पे जा सकते हो और अगेन आपको वहाँ पर फिर से Deepak Yadav Education लिखना होगा। ग्यारह हज़ार से ज़्यादा लोग मेरे साथ में ऑलरेडी जुड़ चुके हैं, आप भी मेरे साथ में जाकर पर्सनली जुड़ सकते हो। चलो फिर स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को। जितने भी आर्टिकल्स हम यहाँ पर डिस्कस करते हैं बिल्कुल क्रिस्प तरीके से, यानी जो एग्जामिनेशन में पूछा जाएगा केवल और केवल उतनी ही चीज़ें मैं आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ और लास्ट में आपका एक टेस्ट भी लेने वाला हूँ। और करना क्या है, बहुत कंसंट्रेशन के साथ में सुनना, एक घंटा आराम से बैठना है। इससे आपकी लिसनिंग पावर भी बहुत ज़्यादा इंप्रूव होगी। अगर आप वीडियो के एंड में क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करते हो और सही अटेम्प्ट करते हो तो आप उसकी टेस्टिंग कर पाओगे, हाँ मैंने कितने बेहतरीन तरीके से चीज़ों को सुना है। बाकी आज के लेक्चर में कुछ एडिटोरियल भी हैं, उसका डिस्कशन भी करेंगे। तो आज का जो पहला आर्टिकल है बात करता है एशियन गोल्डन कैट के बारे में। ये जो कैट आपको डार्क कलर की दिख रही है ना, यही है एशियन गोल्डन कैट। आखिरकार ये चर्चा में क्यों है, डिस्कस करते हैं। हर एक आर्टिकल में जो न्यूज़ है वो आपको ऊपर वाले ब्लू कलर के पैरा में दिखाई पड़ेगी। उसके अलावा उस आर्टिकल का जो बैकग्राउंड इन्फॉर्मेशन होगा, यानी एग्जामिनेशन में जहां से सवाल पूछा जाएगा, वो सारी इन्फॉर्मेशन आपको इसके नीचे दिखाई पड़ेगी। ठीक है, मतलब ये जो पूरा वीडियो है करंट प्लस स्टैटिक दोनों का कॉम्बिनेशन है, आपका कुछ भी नहीं छूटने वाला। तो एशियन ये गोल्डन कैट चर्चा में क्यों है समझते हैं। रीज़न यहाँ पर यह है कि जो हमारा बक्सा टाइगर रिजर्व है, बक्सा टाइगर रिजर्व कहाँ पर है, यह है नॉर्थ बंगाल के अंदर में। तो यहाँ के जो ऑफिशियल्स हैं उन्होंने ये बोला कि इन लोगों ने कुछ पिक्चर्स क्लिक करी हैं इस एशियन गोल्डन कैट की, और अब आप कहोगे इसमें बड़ी बात क्या है? बड़ी बात यहाँ पर यह है, बहुत मुश्किल से ये दिखाई पड़ती है एशियन गोल्डन कैट, बहुत ही ज़्यादा मुश्किल से। और कह सकते हैं कि पहली बार ऐसा हुआ है कि हमारे पास में एक फोटोग्राफिक रिकॉर्ड होगा एशियन गोल्डन कैट का, ऐसा यहाँ पर कुछ एक्सपर्ट्स का कहना है। इस वजह से ये काफ़ी ज़्यादा रेलिवेंट भी है और चर्चा में तो है ही, तो हमारे एग्जामिनेशन में आराम से इसके रिगार्डिंग क्वेश्चन बन सकता है। तो एक्सपर्ट्स के अकॉर्डिंग बात करें तो ये यहाँ पर फर्स्ट फोटोग्राफिक रिकॉर्ड देखने को मिलेगा इस एशियन गोल्डन कैट का, ठीक है। तो पहली बार हम इस प्रकार का रिकॉर्ड रखने वाले हैं वेस्ट बंगाल से। वेस्ट बंगाल में इस प्रकार का रिकॉर्ड पहले नहीं देखने को मिला या फिर पहले ये एशियन गोल्डन कैट नहीं देखने को मिली है। अब इस गोल्डन कैट को हम लोग तेमिंग कैट के नाम से भी जानते हैं, ध्यान रखना, ठीक है। अब इसके बारे में थोड़ा सा डिटेल से लेकर चलेंगे। सबसे पहली चीज़, आखिरकार ये कैट है क्या? पहली चीज़ देखो, मीडियम साइज़ की कैट है, ज़्यादा कोई बड़ी नहीं है, ज़्यादा कोई छोटी नहीं है, लेकिन इसके जो पैर होते हैं ना, जो इसके लेग्स हैं वो थोड़े से लंबे होते हैं, ऐसा बताया जा रहा है। यही एक इसका स्पेशल फीचर है जो कि बाकी कैट से इसको अलग करता है। साइंटिफिक नेम की बात करें तो कैटोपुमा तेमिंकी इसका साइंटिफिक नेम है। बाकी कुछ और नाम से भी अलग अलग जगह पर ये जानी जाती है। फॉर एग्जाम्पल थाईलैंड और बर्मा में इसको फायर कैट के नाम से जानते हैं क्योंकि इसका जो कलर है ना वो कुछ इसी ही प्रकार से लग रहा है। दूसरा, इसको हम लोग चाइना के काफ़ी सारे रीजन में रॉक कैट के नाम से भी जानते हैं। तो अलग अलग प्रकार के इसके नाम हैं, आप कंफ्यूजन बिल्कुल मत पालना। फायर कैट, रॉक कैट अगर लिखा हुआ हो तो समझ जाना ये एशियन गोल्डन कैट की ही चर्चा की जा रही है, ठीक है। आगे आते हैं। अब एक बहुत रेलिवेंट पॉइंट, इसका डिस्ट्रीब्यूशन, यानी कि ये कैट कहाँ कहाँ पर पाई जाती है। इस कैट की जो प्रजातियाँ हैं वो साउथ ईस्ट एशिया में फैली हुई हैं। साउथ ईस्ट एशिया कहाँ पर है? तो ये इंडिया का मैप हुआ। इंडिया के कंपैरिजन में जब आप साउथ ईस्ट एशिया को देखते हो तो ये पर्टिकुलर रीजन हमारा साउथ ईस्ट एशिया कहलाता है, है ना। आप मैप को डिवाइड करते हो ना इस प्रकार से, ऊपर हो गया नॉर्थ, नीचे हो गया साउथ, इधर हो गया वेस्ट और इधर हो गया ईस्ट, और साउथ और ईस्ट के बीच में जो रीजन होता है वो साउथ ईस्ट होता है। तो इंडिया को अगर आप ऐसे देखोगे तो साउथ ईस्ट वाला रीजन ये वाला हो गया। यहाँ पर म्यांमार, थाईलैंड, मलेशिया, उसके बाद इंडोनेशिया, ये सारे देश आपको यहाँ पर दिख पा रहे होंगे, ठीक है। आगे आते हैं। तो ये जो कैट है south east Asia south east Asia के अंदर तो पाई जाती है, उसके अलावा नेपाल के अंदर में, चाइना के अंदर में, सुमात्रा, इंडिया, यहाँ सभी जगह पर ये देखने को मिलती है। इसका हैबिटेट की बात करें तो जो रॉकी एरियाज होते हैं वहाँ पर रहना इसको ज़्यादा पसंद है, खासकर डेसिडियस, ट्रॉपिकल और एवरग्रीन फॉरेस्ट के अंदर भी यहाँ पर ये पाई जाती है। इसका जो फर आपको दिखेगा वो थोड़ा सा डार्क कलर का है, है ना, डार्क ब्राउन कलर का शेड्स आपको देखने को मिलेंगे। इसको हम लोग मेलेनिस्टिक बोलते हैं। अच्छा, एक बात आपने देखी होगी कि यहाँ पर एक वर्ड यूज़ किया गया है, ये एक मेलेनिस्टिक एशियन गोल्डन कैट है। अच्छा, आप इस मेलेनिस्टिक वर्ड से समझ रहे हो मेलेनिस्टिक वर्ड का मतलब यहाँ पर क्या है एग्जैक्टली? मेलेनिस्टिक मतलब का है, मतलब है इसका, इस जो ये बिल्ली है ना, इसकी जो स्किन है काफ़ी डार्क कलर की है।
क्योंकि इसके पास में जो नॉर्मल लेवल का पिगमेंट होता है बॉडी के अंदर में, उस नॉर्मल लेवल से ये पिगमेंट ज़्यादा है, जिसको हम लोग मेलेनिन बोलते हैं। और ऐसा आपने देखा होगा कि पैंथर जो होता है ना, ब्लैक पैंथर जिस जो आपने देखा होगा वो काला कलर का है, वो भी मेलेनिन की वजह से होता है। तो ये पिगमेंट थोड़ा सा ज़्यादा है नॉर्मल लेवल से, जिसकी वजह से ये कैट थोड़ी सी डार्क कलर की नज़र आती है, डार्क स्किन यहाँ पर इसके नज़र आता है, ठीक है ना। तो एक मेलानिस्टिक एशियन गोल्डन कैट की कैटेगरी में इसको रखा जाता है। बात क्लियर हो गई, कलर कैसा है वो हमने समझ लिया। अब एक सबसे रेलिवेंट पॉइंट, इसका कंजर्वेशन स्टेटस क्या है, यानी कि इसको किस प्रकार से हमने सुरक्षा दे रखी है। तो आईयूसीएन के कैटेगरी में नियर थ्रेटेंड कैटेगरी में इसको रखा गया है। नियर थ्रेटेंड मतलब ये खतरे के बिल्कुल पास में है, यानी कि संख्या लगातार खत्म होती जा रही है और अगर हम इसकी सुरक्षा नहीं करते हैं तो जल्दी पूरी तरह से इसकी प्रजातियां समाप्त हो जाएंगी। दूसरा, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 में इसको शेड्यूल वन में कवर किया गया है, यानी कि इसको हाई प्रोटेक्शन प्रोवाइड करवा रखी है, ठीक है। आप ऐसा कह सकते हो, अगर कोई इसकी हंटिंग शिकार वगैरह करता है तो उसके ऊपर हाई पेनल्टीज़ को चार्ज किया जाएगा। समझ में आ गया। अब एशियन गोल्डन कैट तो हम समझ गए, लोकेशन मैं आपको बता ही चुका हूँ, जो हमारा खासकर नॉर्थ ईस्ट रीजन है, वेस्ट बंगाल है। इंडिया के अंदर अगर मैं बात करूँ तो इंडिया के अंदर बक्सा टाइगर रिजर्व जो कि कहाँ पर है, वेस्ट बंगाल के जलपाईगुड़ी डिस्ट्रिक्ट में। एग्जैक्टली अगर मैं आपको दिखाना चाहूँ तो ये आप इंडिया का मैप देख पाओगे, ये है वेस्ट बंगाल का मैप। वेस्ट बंगाल में बक्सा टाइगर रिजर्व जस्ट ऊपर कोने में नजर आएगा, कोने में नजर आएगा, इतना कोने में है कि ये भूटान के साथ में बॉर्डर को शेयर भी करता है, कभी-कभी न्यूज़ में रहता है, तो आपको इसके बारे में पता होना चाहिए। तो बक्सा टाइगर रिजर्व एक इंटरनेशनल कॉरिडोर है एलिफेंट्स के लिए भी, हाथियों के लिए कॉरिडोर है बहुत बड़ा। हाथी यहाँ पे इंडिया और भूटान दोनों में आपस में माइग्रेट करते रहते हैं, इधर से उधर, उधर से इधर यहाँ पर आते रहते हैं। फ्लोरा फोना की बात करें इस पर्टिकुलर टाइगर रिजर्व में, तो यानी कि यहाँ पे कौन-कौन से पेड़ पौधों की और साथ ही साथ में जानवरों की प्रजातियाँ पाई जाती हैं। पेड़ पौधों की बात करें तो साल के पेड़, चैम्प, देन गमर, सिमुल और चिकरासी, इस प्रकार के जो इंपॉर्टेंट स्पीशीज़ हैं प्लांट्स की वो पाई जाती हैं। जानवरों की बात करें तो Asian elephant, tiger, gaur, wild boar, sambar, wild dog, इस प्रकार के जानवर यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं। तो बेसिकली ध्यान ये रखना बक्सा टाइगर रिजर्व कहाँ पर है, बस खाली सिंपल सा ध्यान रखना वो वेस्ट बंगाल में है। वेस्ट बंगाल में खासकर ये भूटान का जो बॉर्डर है इंडिया के साथ में, जस्ट वहाँ पे किनारे ही आपको बक्सा टाइगर रिजर्व देखने को मिल जाता है, ठीक है। तो आपकी दो तीन चीज़ें इसी आर्टिकल से कवर हो चुकी हैं। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़ आर्टिकल पर आते हैं। यहाँ पे बात की गई है नोबल्स हेलेन बटरफ्लाई के बारे में। देखो आगे बढ़ने से पहले मेक श्योर करना लेक्चर पे जो लाइक का बटन है उसको प्रेस कर दो, हमारा 2000 लाइक्स का टारगेट रहता है, आपको पूरा करना है वो। तो ये जो बटरफ्लाई है, ये आप सोच रहे होंगे आर्टिकल थोड़ा पुराना है, हाँ मैंने थोड़ा मिक्सअप किया हुआ है क्योंकि पिछले एक आध आर्टिकल आपको पता होगा बीच बीच में गैप हो गया था ना वीडियोस का, तो वो रह गए थे और मैंने आपसे प्रॉमिस किया था कि वो आर्टिकल मैं कवर कर दूंगा। तो वीडियोस के अंदर में आप पिछले दो तीन से देख पा रहे होंगे कुछ कुछ यहाँ पे पुराने वाले आर्टिकल्स में, तो उनको ऐड कर करके मैंने आपका पुराना जो बैकलॉग है ना वो कवर कर दिया है, ठीक है ना। पुराना बैकलॉग आपका खत्म हो गया है, हो गया है।
तो नोबल्स हेलन बटरफ्लाई के बारे में डिस्कस करते हैं। ये बटरफ्लाई आपको कुछ इस प्रकार से यहाँ पर दिखाई पड़ती है, ठीक है। अब यहाँ पर थोड़ा सा इसका स्पेशल फीचर देख लेना, एक स्वालर टेल आपको देखने को मिलेगी। इसकी जो पूंछ है वो कुछ इस प्रकार से अलग से दिखाई पड़ रही है, है ना। तो ऐसा यहाँ पर इसका पूरा का पूरा फीचर है। इसकी जो पर हैं वो बहुत ही ज़्यादा बड़ी साइज़ के हैं, पूरे एरिया में फैले हुए हैं। अच्छा, ये चर्चा में क्यों है? चर्चा में इसलिए है क्योंकि ये बटरफ्लाई बहुत ही कम, बहुत ही कम दिखाई पड़ती है। आज से पहले कुछ देशों में पाई जाती थी, बट उन देशों के अंदर ये एक्सटिंक्ट हो चुकी है, विलुप्त हो चुकी है। लेकिन अच्छा, हम डिस्कस क्यों कर रहे हैं? डिस्कस इसलिए कर रहे हैं क्योंकि ये बटरफ्लाई पहली बार, ध्यान से सुनना, पहली बार इंडिया में देखने को मिली है। पहली बार इंडिया में देखने को कहाँ पर मिली है? अरुणाचल प्रदेश के नमदफा नेशनल पार्क के अंदर में। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, आपसे डायरेक्टली सवाल बन सकता है क्योंकि पहले भी इसको लेकर सवाल बना हुआ है नमदफा नेशनल पार्क को लेकर। तो पहली चीज़ तो ध्यान रखनी है, नमदफा नेशनल पार्क कहाँ पर है? अरुणाचल प्रदेश में। दूसरा पॉइंट जो आपको यहाँ पर ध्यान में रखना है वो ये कि ये बटरफ्लाई नोबल हेलन बटरफ्लाई यहाँ पे पाई गई है, ठीक है। आगे आते हैं। देखो, पहले ना ये बटरफ्लाई म्यांमार, चाइना, वियतनाम इन सब देशों में पाई जाती थी, बट धीरे धीरे यहाँ पे इन देशों में ख़त्म होती जा रही है। इसकी जो टेल है अलग फीचर की टेल है, मैंने आपको बताया। इसका जो पर आपको देखने को मिलेगा, जो पंख है वो लगभग 100 से लेकर 120 mm साइज़ के ये पंख इसके देखने को मिल जाते हैं। बाकी इसके बॉडी के ऊपर काफ़ी सारे वाइट स्पॉट्स है, किनारे, पंख के किनारे इस प्रकार से आप देख पा रहे होंगे, ये ढेर सारे वाइट स्पॉट्स यहाँ पे नजर आएंगे। नीचे वाइट स्पॉट्स थोड़े से डिज़ाइनर हो जाते हैं, ये भी आपको दिख रहे होंगे, ठीक है। फिर उसके बाद में इसका साइंटिफिक नेम क्या है? साइंटिफिक नेम है पपिलियो नोबले, ये इसका साइंटिफिक नेम है। ये पाई कहाँ कहाँ पे जाती है? म्यांमार, यूनान, हुबई यानी चाइना में है। Then North Thailand, Laos, Cambodia, Vietnam, इन सब देशों में ये बटरफ्लाई देखने को मिलती है और बहुत ही मुश्किल से देखने को मिलती है, बट इंडिया में पहली बार दिखाई पड़ी है अरुणाचल के नमदफा नेशनल पार्क में। दैट इज़ वाई ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। बात क्लियर हो गई, समझ में आ गया सब कुछ? चलो आगे आते हैं। अब उसके बाद इसके बायोडाइवर्सिटी के बारे में डिस्कस करेंगे, मतलब नमदफा नेशनल पार्क के बारे में जानेंगे। तो नमदफा नेशनल पार्क कहाँ पर है? अरुणाचल प्रदेश में। अरुणाचल प्रदेश बेसिकली आपको पता है नॉर्थ ईस्ट इंडिया के अंदर में आने वाला एक स्टेट है। नॉर्थ ईस्ट की बात करें तो ये आपको पूरा का पूरा नॉर्थ ईस्ट का मैप देखने को मिलेगा, यानी ये इंडिया का मैप हुआ, ये हमारा नॉर्थ ईस्टर्न रीजन हुआ। यहाँ पे अरुणाचल प्रदेश, असम, नागालैंड, मेघालय, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा, ये सारे स्टेट्स देखने को मिल जाते हैं। ये अरुणाचल प्रदेश, यहीं पर कौन सा डिस्ट्रिक्ट है? इस डिस्ट्रिक्ट का नाम है चांगलांग डिस्ट्रिक्ट। इसी चांगलांग डिस्ट्रिक्ट के अंदर ये जो बटरफ्लाई है ये पाई गई है, मतलब यहाँ पे जो हमारा नमदफा नेशनल पार्क है यहाँ पर देखने को मिली है, ठीक है। बात क्लियर हो गई, आगे आते हैं। या अब यहाँ पे बात करते हैं नमदफा नेशनल पार्क का बायोडाइवर्सिटी कैसा है। देखो पूरे दुनिया में, ध्यान रखना, पूरे दुनिया में ये इकलौता पार्क है जहाँ पर हमारे जो बिग कैट होती है ना, टाइगर की बात कर रहे हैं, तो यहाँ पे चारों प्रजातियाँ मिलती हैं। जैसे कि टाइगर की जो मेन प्रजाति है पैंथेरा टाइग्रस, वो लेपर्ड की प्रजाति भी मिलती है जिसको हम लोग साइंटिफिकली जानते हैं पैंथेरा पॉडस के नाम से, then snow leopard Panthera unkei के नाम से, देन क्लाउडेड लेपर्ड, इसका नाम है नियोफेलिस नेबुलोसा।
तो ये चारों के चारों बिग कैट की स्पीशीज़, क्योंकि जो tiger, leopard, snow leopard, leopard है ना, क्लाउडेड लेपर्ड, ये सब कैट की स्पीशीज़ हैं, जंगली बिल्लियों की स्पीशीज़ हैं। तो ये चारों की चारों स्पीशीज़ एक ही पार्क में पाई जाती हैं और ऐसा ये इकलौता पार्क है पूरे दुनिया में, दैट इज़ वाई ये और इंपॉर्टेंट हो जाता है। Then hoolock gibbon, hoolock gibbon ये क्या है? ये एक एप है, बंदर जैसा दिखता है ना, एप की स्पीशीज़। ये इकलौती एप की स्पीशी है जो कि इसी नेशनल पार्क के अंदर पाई जाती है और इसी को लेकर क्वेश्चन बना था। डायरेक्टली सवाल ये पूछा गया था हुलॉक गिबों कौन से नेशनल पार्क में पाया जाता है और नीचे आपको नाम दिए गए थे, तो करेक्ट आंसर था नमदपा नेशनल पार्क। ठीक है, बात क्लियर हो गई। चलो आगे आते हैं, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़ आर्टिकल पर आते हैं। अगला आर्टिकल बात करता है महादई रिवर के बारे में। तो महादई नदी आखिरकार चर्चा में क्यों है? पिछली कुछ टाइम पहले भी चर्चा में थी, अभी ये फिर से चर्चा में आ चुकी है। अच्छा, स्क्रीन पर क्लियरली दिख रहा है ना? आप में से बहुत सारे लोगों ने ये कमेंट करे थे, सर जो आप बराबर में पिक्चर लगाते हो उसका मत लगाया करो, एक ही पिक्चर लगाया करो, इससे काफ़ी डिस्टर्बेंस भी क्रिएट होता है। तो मैंने यहाँ पर सोचा आज ऐसे करके देख लेते हैं, वैसे आपको क्लियर दिख रहा होगा, है ना, इसमें कोई प्रॉब्लम होगी नहीं। चलो पहले हम समझते हैं आखिरकार हमारे पास में न्यूज़ क्या निकल कर आती है, खबर क्या है। खबर यह है कि गोवा की सरकार ने कोर्ट के अंदर एक केस की सुनवाई की मांग की है और वो केस है महादई नदी को लेकर। देखो महानदी महादई जो नदी है ना, इसको लेकर विवाद चलता है बहुत लंबे समय से। कर्नाटका और गोवा के बीच में इस नदी को लेकर विवाद चल रहा है, ठीक है ना। कर्नाटका यहाँ पे प्रोजेक्ट बना रहा है, बट गोवा यहाँ पर इसके अपोजिशन में खड़ा है, गोवा इसको बनाने नहीं दे रहा है। अभी एक एक करके सब कुछ बताऊंगा, उस प्रोजेक्ट का नाम क्या है, कैसे बन रहा है, मैप वगैरह सब कुछ क्लियर करूँगा, ठीक है। देखो यहाँ पे जो महान महादई नदी है ना, महादई नदी के ऊपर एक प्रोजेक्ट बनाया जा रहा है जिसका नाम है Kalasa Banduri water diversion project. यानी कि महादई नदी से जो पानी है वो खींचा जा रहा है, दूसरे तरीके से निकाला जा रहा है, ठीक है ना। तो यहाँ पर वाटर को डाइवर्ट करने की कोशिश की जा रही है। इसको लेकर कर्नाटका की सरकार को रिसेंटली एक क्लियरेंस भी मिल जाता है हमारी केंद्र सरकार से, बट अभी यहाँ पर गोवा काफ़ी ज़्यादा नाराज़ हो चुका है। गोवा का कहना है यह है कि हम इसको इस प्रकार से इम्प्लीमेंट नहीं होने देंगे, क्योंकि पानी अगर ये डाइवर्ट कर लेंगे तो गोवा में पानी क्या पहुँचेगा, क्योंकि ये नदी कर्नाटका से निकलती हुई गोवा में जाती है, है ना। अभी मैं मैप में दिखाऊंगा तो समझ में आएगा। अभी मैं आपको केवल और केवल एक ओवरव्यू दे रहा हूँ कि न्यूज़ क्या है। पहले तो हम डिस्कस करेंगे महादई नदी के बारे में। तो महादई नदी कहाँ से निकलती है? ये निकलती है वेस्टर्न घाट से। अब वेस्टर्न घाट्स कहाँ पर है, आप देखो एक मैप। ये मैप जब आप देखोगे ना तो इंडिया का मैप जस्ट नीचे से इस प्रकार से देखने को मिलेगा। यहाँ पे क्या है, ये हमारे वेस्टर्न घाट्स हैं और इधर यहाँ पे ईस्टर्न घाट्स हैं। यहीं पर आपको सारे स्टेट्स देखने को मिल जाते हैं, कर्नाटका, गोवा, ये सारे स्टेट्स यहीं पर हैं, ठीक है ना। तो महादई नदी भी आपको यहीं पर जस्ट देखने को मिलती है। ये रहा कर्नाटका और ये रहा गोवा, और कर्नाटका के ऊपर आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा महाराष्ट्र, ठीक है ना। और ये रही महादई नदी, क्योंकि वेस्टर्न घाट्स वाला रीजन है, यहाँ से महादई नदी निकली और निकलने के बाद में इस प्रकार से चलते हुए गोवा से गुजरते हुए ये अरेबियन सी की तरफ बढ़ जाती है, अरेबियन सी में गिर जाती है, ठीक है ना। तो महादई नदी वेस्टर्न घाट से निकलती है और इस प्रकार से ये गोवा से निकलते हुए अरेबियन सी में गिर जाती है, बात ध्यान रखना, ठीक है ना। और कौन कौन सी रीजन से निकलती है ये, खासकर जो भीमगढ़ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, आ, कर्नाटका के बेलगावा डिस्ट्रिक्ट से वहाँ से गुजरती हुई यहाँ पर ये नदी जाती है, ठीक है ना, मतलब यहाँ से निकलती है, यहाँ से ओरिजिनेट होती है, आप ऐसा कह सकते हो। तो इस पर्टिकुलर रीजन से यहाँ पर ओरिजिनेट हुई, यहाँ से निकली। देन ये नदी 35 किलोमीटर तो कर्नाटका के अंदर बहती है और 82 किलोमीटर गोवा में बहती है, फिर उसके बाद में अरेबियन सी के अंदर में गिर जाती है, ठीक है, बात क्लियर हो गया। इस महादई नदी को हम लोग मांडोवी के नाम से भी जानते हैं, आपसे क्वेश्चन बन सकता है। गोवा में ये मांडोवी के नाम से जानी जाती है और यहाँ पे क्या है ना, ये इसका जो पानी है ये पूरी तरह से शेयर किया जाता है कर्नाटका और गोवा के बीच में। कर्नाटका और गोवा यहाँ पर इस नदी का जो पानी है वो शेयर करते हैं पूरी तरह से, आप ऐसा ध्यान में रख सकते हो, ठीक है। आप कहोगे कॉन्ट्रोवर्सी क्या है? अब कंट्रोवर्सी को समझने से पहले दो पॉइंट्स और हैं वो समझ लो। Salim Ali bird sanctuary, Salim Ali bird sanctuary जो है ना, ये भी मंदोवी नदी के ऊपर ही सिचुएटेड है। मंदोवी नदी पर एक आइलैंड देखने को मिलेगा कोराव, वहाँ पर ये वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, सॉरी ये अली बर्ड सेंचुरी देखने को मिलेगी, ठीक है ना। और ये मंडोवी नदी के बारे में मैंने आपको बताया, ये मतलब वो महादई नदी है, बस खाली इसको हम लोग गोवा में जब ये बहती है तो उसको मंडोवी के नाम से जानते हैं, ठीक है, बात क्लियर हो गई। चलो आगे आते हैं। अब उसके बाद यहाँ पर उन्होंने क्या समझाया कि इस नदी की काफ़ी सारी ट्रिब्यूटरीज हैं, ये भी आपसे क्वेश्चन बन जाता है। इस नदी की ढेर सारी सहायक नदियाँ देखने को मिलेंगी, जैसे कि कालसा नाला, बंडूरी नाला, सुरला नाला, देन उसके बाद में हलतर नाला, पोती नाला, महादई नाला, पंशीर नाला, बेल नाला और अंधेर नाला। ये सारी की सारी ट्रिब्यूटरीज हैं, सहायक नदियाँ हैं किसकी, हमारी महादई नदी की। तो दो वर्ड ध्यान रखना, कालसा और बंडूरी, आपसे क्वेश्चन बन सकता है। तो कालसा और बंडूरी किसकी ट्रिब्यूटरी है, किसकी सहायक नदी है, महादई नदी की सहायक नदियां हैं। और आपने देखा होगा कि जो लड़ाई चल रही है कर्नाटक और गोवा में, वो बेसिकली यहाँ पर इसी नदी को लेकर, महादई नदी के ऊपर दो जगह पर डैम बनाए जा रहे हैं, एक तो कालसा नाला और दूसरा यहाँ पर बंडूरा नाला, ठीक है ना। इसी वजह से इसका नाम रखा गया है Kalasa Banduri project. I hope आपको ये बात क्लियर हो चुकी है। तो ये तो महादई नदी निकली, अब इसमें काफ़ी सारी नदियाँ आकर मिलती हैं, जैसे यहाँ पर कलसा नाला ये नदी दिख, दिख रही है, ये भी महानदी में मिल जाती है, महादई नदी में मिल जाती है। देन उसके बाद में बंडूरा नाला आपको यहाँ पर दिखाई पड़ेगी, तो बंडूरा नाला भी जो है ना वो भी यहाँ पर इसमें आकर मिल जाती है महादई नदी में। तो हुआ क्या कि हमने यहाँ पे क्या कर दिया, दो प्रोजेक्ट्स बना दिए। कर्नाटका दो प्रोजेक्ट्स बना रहा है। अच्छा, प्रोजेक्ट्स क्यों बना रहा है? रीज़न यहाँ पर यह है कि ये जो महादई नदी है ना, यहाँ से पानी निकाला जाए और पानी खींच के कर्नाटका के इस वाले रीजन में पहुँचाया जाए, ऊपर वाले रीजन में, ठीक है ना। खासकर जो मालप्रभा नदी है, इस नदी के अंदर ये पानी पहुँचाया जाए। अच्छा, तो मालप्रभा नदी में पानी क्यों पहुंचा रहे हैं? क्योंकि इसके अंदर पानी काफ़ी कम है। इस पूरे के पूरे ऊपर वाले एरिया में ना रेनफॉल वगैरह, बारिश वगैरह काफ़ी ज़्यादा कम होती, तो सूखा पड़ा हुआ है, लोगों को पानी की काफ़ी ज़्यादा सख्त ज़रूरत है। तो इसके लिए महादई नदी पर खासकर यहाँ पर डैम बनाया, यहाँ पर डैम बनाया और डैम बनाकर इसका पानी खींच दिया ऊपर मालप्रभा नदी के अंदर पहुँचा दिया, और यहाँ से भी डैम से पानी खींच के ऊपर पहुँचा दिया मालप्रभा नदी के अंदर। तो महादई नदी से पानी को मालप्रभा नदी में डाइवर्ट किया जा रहा है। गोवा कह रहा है कि देखो हमारे पास पानी नहीं आ पाएगा, हमें भी यहाँ पे पानी चाहिए, इस एरिया को यहाँ पर हमें भी इरिगेट करना है, सब कुछ ध्यान रखना है। तो गोवा की मांग यहाँ पर पूरी तरह से और ज़्यादा आगे है। गोवा यहाँ पर इसके पूरे अपोजिट में है कि भाई ये प्रोजेक्ट नहीं लगना चाहिए, बट कर्नाटका की सरकार को अभी के समय पर इस प्रोजेक्ट को लेकर जो अप्रूवल है वो मिल चुका है। मामला सुप्रीम कोर्ट में, देखते हैं सुप्रीम कोर्ट आगे क्या करेगा।
ठीक है, बात क्लियर हो गई कि हम लोग कालसा बंडूरी प्रोजेक्ट किसको बोल रहे हैं। तो कालसा बंडूरी प्रोजेक्ट के बारे में एक एक बात मैंने आपको सिंपल तरीके से समझा दी है। दूसरा आप यहाँ पर देख सकते हो जो प्रोजेक्ट है ना, ये कर्नाटका की सरकार ने रखा था नाइनटीन एटीज़ में, बट यहाँ पर लगातार ओपोजिशन फेस किया गोवा की साइड से, इस वजह से अभी तक यहाँ पर इसको अच्छे से इंप्लीमेंट नहीं कर पाए हैं। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़ आर्टिकल पर आते हैं। यहाँ पर बात की जा रही है जतर देओल टेम्पल के बारे में। अच्छा, ये टेम्पल भी कुछ दिन पहले न्यूज़ में था। मैंने बोला ना कुछ आर्टिकल आपके पुराने भी हैं, उसको मैंने इंक्लूड कर रखा है ताकि आपका जो बैकलॉग है वो पूरा करवा दूँ। तो जतर देओल टेम्पल इस प्रकार का मंदिर आपको ये दिखाई पड़ेगा, ऊंचा सा ये मंदिर है, लेकिन आज के समय पर इस मंदिर की हालात जो है काफ़ी ख़राब हो रहे हैं। तो हम इसी टेम्पल के बारे में प्लस हम लोग अपने टेम्पल स्ट्रक्चर के बारे में भी डिस्कशन करेंगे। तो न्यूज़ क्या निकल कर आती है कि जो हमारा आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया है, इन्होंने प्लान ये किया है कि इस टेम्पल की जो भी ईंटें पुरानी हो चुकी हैं, जो भी ईंटें गल रही हैं, क्योंकि यहाँ पे क्या है ना, इस टेम्पल के जस्ट पास में ही समुद्र बहता है, उस समुद्र से जो नमकीन हवाएं हैं वो उड़ती हैं, और वो जो नमकीन हवाएं उसकी वजह से जो है यहाँ पे जो ईंटें हैं ना वो कहीं ना कहीं गल सी गई हैं, ईंटें ख़त्म सी हो चुकी हैं, बहुत बेकार हो चुकी हैं। तो उन ईंटों को निकाल कर उसकी जगह पर उसी साइज़ की दूसरी ईंटें लगाई जाएंगी और ये काम आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया करेगा। इस वजह से यहाँ पर ये न्यूज़ में है। ठीक है, ये जातर देवल टेम्पल कहाँ पर है? एग्जैक्टली वेस्ट बंगाल के अंदर में है, ध्यान रखना। तो हम इस टेम्पल को गिरने से पूरी तरह से बचा रहे हैं, खासकर आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया। तो थोड़ा सा इस टेम्पल के बारे में डिस्कस करेंगे, फिर हम लोग इस टेम्पल के स्ट्रक्चर के बारे में डिस्कस करेंगे, आखिरकार ये कौन सा डिज़ाइन है, क्योंकि आपके जीएस पेपर नंबर वन में आर्ट एंड कल्चर में ये सवाल बन जाते हैं। तो जातर देवल टेम्पल बेसिकली एक हिंदू टेम्पल है जो कि लॉर्ड शिव जी को डेडिकेट किया गया है। लॉर्ड शिव जी का ये मंदिर देखने को मिलेगा। लोकेशन की बात करें तो खासकर वेस्ट बंगाल में साउथ 24 परगना डिस्ट्रिक्ट में ये स्थित है। ये वेस्ट बंगाल का मैप है, इस वाले रीजन में आपको यहाँ पर ये देखने को मिल जाएगा, ये टेम्पल स्थित है। ठीक है, आगे आते हैं। फिर उसके बाद में इस टेम्पल के पास में हम लोग को एक कॉपर की, एक तांबे की प्लेट मिली थी। उस प्लेट्स ने, उस वो जो प्लेट है ये 1875 में मिली थी और उस प्लेट पर कुछ चीज़ें ऐसी थी जिसने हमें ये बताया कि ये जो टेम्पल है ये बनवाया गया था राजा जयचंद्र के थ्रू। राजा जो जयचंद्र थे इन्होंने इस टेम्पल को बनवाया था 1975 एडी में। ऐसा यहाँ पर इस प्लेट ने हमें ये कुछ सजेशन दिया। ये जो टेम्पल है इसको एक नेशनल इंपॉर्टेंस के मॉन्यूमेंट की तरह इसको घोषित कर रखा है, यानी कि मॉन्यूमेंट ऑफ नेशनल इंपॉर्टेंस की तरह इसको क्लासीफाई किया गया आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के through. Archaeological survey of India इसकी पूरी अच्छी तरीके से आज के समय पर प्रोटेक्शन प्रोवाइड करवा रहा है। अब बात आती है इसके स्ट्रक्चर की, आखिरकार ये टेम्पल का स्ट्रक्चर है कौन सा। देखो ये जो टेम्पल है ना ये ईस्टर्न साइड में अपना जो फेस है वो करता नहीं, ईस्टर्न साइड में यहाँ पर ये टेम्पल का फेस है। दूसरा ये टेम्पल बनाया गया है कालिंगन स्टाइल ऑफ आर्किटेक्चर में, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। इस टेम्पल का स्टाइल कौन सा है? कालिंगन स्टाइल ऑफ आर्किटेक्चर। आपको पता है टेम्पल आर्किटेक्चर को लेकर कई सारे क्वेश्चंस बन जाते हैं। इस मंदिर को एक रेज्ड प्लेटफॉर्म पर बनाया गया है, मतलब मैं आपको पिक्चर दिखाता हूँ वापस से। यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे एक ऊपर से ऐसा प्लेटफॉर्म बनाया गया है, उसके ऊपर जाके इस मंदिर को बनाया गया है। ठीक है, आगे आते हैं।
फिर उसके बाद यहाँ पे क्या है, ये जो टेम्पल है इसका जो ऊंचाई है वो काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलेगी। बीच में सैंक्टम सैंक्टोरम है, यानी गर्भगृह जिसको हम लोग बोलते हैं, यानी कि बिल्कुल बीच में एकदम जहाँ पे हम मेन अपने देवी देवताओं को बैठाते हैं, यानी कि उनकी जो आइडल्स हैं, स्टैचूज़ हैं, वो रखे जाते हैं। तो यहाँ पर सैंक्टम सैंक्टोरम भी देखने को मिल जाता है। दूसरा, इस टेम्पल के, इस मंदिर की जो बाहर की दीवारें हैं उन पर काफ़ी सारे डेकोरेशन, इंटीग्रिटी डेकोरेशन यानी कि नक्काशियाँ वगैरह की गई हैं। बहुत ज़्यादा डेकोरेटिव ब्रिक्स का यहाँ पर यूज़ किया गया है, ठीक है। तो इस प्रकार का स्ट्रक्चर इस टेम्पल का देखने को मिलेगा। और ऐसा स्ट्रक्चर कहाँ पर देखने को मिलता है? कलिंगन स्टाइल ऑफ आर्किटेक्चर में। कलिंगन स्टाइल ऑफ आर्किटेक्चर एक हिंदू आर्किटेक्चर का स्टाइल है। यहाँ पे क्या होता है, हम लोग अलग अलग तरीके से मंदिर को डेवलप करते हैं। अब कलिंगन आर्किटेक्चर में क्या होता है ये आप देख सकते हो, ये आर्किटेक्चर है। इस प्रकार से मंदिर बनाए जाते थे इस वाले पर्टिकुलर स्टाइल में, ठीक है ना। अब मंदिर देखो ऐसे बनते थे, एक तो यहाँ पर ऊँचा सा ये बन गया, जो ये ऊँचा सा ऊपर हुआ है ना, इसको हम लोग देवला के नाम से जानते हैं, ठीक है ना। और कलिंगा आर्किटेक्चर में इस प्रकार के ये तीन द्वेला हुआ करते थे। एक हो गया रेखा द्वेला, एक होता है यहाँ पर पीढ़ा द्वेला यानी हॉल वगैरह है ये, फिर एक होता है यहाँ पर खाखरा द्वेला, ये ऊपर आपको दिख रहा होगा, ठीक है ना, ये यहाँ पर दरवाज़ा हो गया इस प्रकार से। और यहाँ पे मंदिर के अंदर गर्भगृह हो गया, गर्भगृह मेन मेन जहाँ पे हमारे देवी देवता बैठते हैं, मेन यहाँ पर जब स्टैचू को हम लोग रखते हैं, तो ये मेन गर्भगृह है। ये कलिंगा आर्किटेक्चर स्टाइल है, ध्यान रखना, आपसे क्वेश्चन बन जाता है। तो कलिंगा स्टाइल ऑफ आर्किटेक्चर की जब हम लोग बात करते हैं ना, तो ये आर्किटेक्चर स्टाइल बहुत तेज़ी से ग्रो किया था और ख़ासकर जो प्रेजेंट डे में ओडिशा है, ओडिशा में यहाँ पर ये आर्किटेक्चर बहुत तेज़ी से ग्रो किया था। कलिंगा स्टाइल में जो ये टेम्पल है ये बेसिकली दो स्ट्रक्चर्स के थ्रू बनाए जाते हैं, एक टावर और एक हॉल। यहाँ पे आपको टावर और हॉल दोनों देखने को मिलेगा। टावर को हम लोग बोलते हैं देवला और हॉल को बोलते हैं जगमोहन, ठीक है ना। ये आप देख पा रहे होंगे टावर जो है और यहाँ पे हॉल भी है। इस हॉल को यहाँ पे पीढ़ देवला के नाम से भी हम लोग जान रहे हैं, ठीक है। तो इस स्टाइल में तीन प्रकार के टेम्पल्स होते हैं, मैंने आपको बताया, रेखा देवला, पीड़ा देवला और खाखरा देवला। तो तीन चीज़ें आपने देख ली है, इस प्रकार के तीन टेम्पल्स आपको तीन स्ट्रक्चर्स देखने को मिल जाएंगे, है ना। ये भी हमने समझा। अब इनका मतलब क्या होता है, रेखा देवला एक टॉल बिल्डिंग होती है जिसका एक शिखर होता है बहुत ऊंचा सा, जैसे मैंने आपको बताया श्राइन वगैरह देखने को मिलता है। ऐसा एक एग्जाम्पल लिंगराज टेम्पल का आपसे क्वेश्चन बना था, यूपीएससी ने पूछ लिया था लिंगराज टेम्पल कहाँ पर स्थित है, तो भुवनेश्वर में है, ठीक है ना। तो यहाँ पे आप देख पाओगे ये एक एग्जाम्पल है रेखा देवला का। देन पीड़ा देवला का देखोगे तो कोणार्क सन टेम्पल यहाँ पर एक एग्जाम्पल है, क्योंकि पीड़ा देवला में आप देख पा रहे होंगे इस प्रकार से जो स्क्वायर है ये काफ़ी ज़्यादा बड़ा होता है, इस प्रकार का ये टेम्पल स्ट्रक्चर होता है। तो ये तीन प्रकार के आपको ये टेम्पल स्ट्रक्चर्स देखने को मिल जाते हैं, ठीक है ना। कलिंगा आर्किटेक्चर में इस प्रकार के तीन स्ट्रक्चर्स देखने को मिलते हैं जो कि मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये तीन अलग अलग डिज़ाइन है। देन खाखरा देवला जो लास्ट है ये एक अलग स्टाइल देखने को मिलता है, जैसे द्रविडियन द्रविडियन स्टाइल में गोपुरम हुआ करता था ना, गोपुरम, गोपुरम आप समझ रहे हो, गोपुरम होता है यहाँ पे मंदिर का एंट्रेंस। ये आप देख रहे हो ये मंदिर का ये आगे का एंट्रेंस है, इसको हम लोग बोलते हैं गोपुरम, है ना। तो ये गोपुरम कहलाता है और यही इसी प्रकार का ये है। तो यहाँ पर आप कह सकते हो गोपुरम की तरह ही यहाँ पर खाखरा देवला देखने को मिलता है। ये जो टेम्पल है इस टाइप के टेंपल अगर आप देखना चाहोगे तो खासकर जो बायतला टेंपल है भुवनेश्वर का, जो कि चामुंडा को डेडिकेट किया गया है, तो वो टेंपल एक तरीके से एग्जाम्पल हो सकता है खाखरा देवला का। तो यहाँ पर तीन अलग अलग प्रकार होते हैं टेंपल के कालिंगा आर्किटेक्चर में, और तीनों मैंने प्रकार डिस्कस कर दिए हैं। रेखा देवला ये वाला प्रकार हो गया, पीड़ा देवला ये वाला चकोर वाला प्रकार हो गया, और तीसरा यहाँ पर खाखरा देवला ये वाला हो गया। तो इस प्रकार से तीन अलग अलग स्टाइल्स होते हैं। I hope आपको ये बात अच्छे से क्लियर हो चुकी है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़ आर्टिकल पर आते हैं। आपको पता होगा रिसेंटली मुगल गार्डन चर्चा में था, तो हम लोग थोड़ा सा मुगल गार्डन का जो डिज़ाइन है वो डिस्कस करेंगे। ये भी आपके लिए काफ़ी ज़्यादा रेलिवेंट है, ठीक है ना। अब रेलिवेंट क्यों है मैं आपको बताऊंगा, जीएस पेपर नंबर वन के अंदर आपसे सवाल बन सकता है। हुआ क्या कि हाल ही में हमारी केंद्र सरकार ने जो मुगल गार्डन है उसका जो नाम है वो बदल दिया। नाम बदल कर बेसिकली अमृत उद्यान नाम रख दिया गया। तो अमृत उद्यान नाम इसका कर दिया गया है मुगल गार्डन से। तो मुगल गार्डन के कुछ फीचर्स के बारे में बात करेंगे। देखो मुगल गार्डन बेसिकली यहाँ पर एक इस्लामिक आर्किटेक्चरल स्टाइल है जो कि मुगल्स ने स्टार्ट किया था, ठीक है ना। तो एक स्टाइल है बेसिकली, उस स्टाइल में यहाँ पर इन गार्डन्स को बनाया जाता है। एग्जाम्पल मैं बताऊँ तो ताजमहल का गार्डन है, आगरा फोर्ट का है, हुमायूं टॉम का गार्डन है, रेड फोर्ट का गार्डन है, वो सब मुगल वाले स्टाइल में ही बने हुए हैं। तो मुगल गार्डन का जो डिज़ाइन है वो कैसा होता है वो आपको पता होना चाहिए। वही चीज़ आपसे एग्जामिनेशन डायरेक्टली पूछी जाएगी, उसके अलावा कुछ नहीं पूछा जाएगा। तो एक क्रिस्प तरीके से इसको फटाफट कवर करेंगे। जब हम लोग मुगल गार्डन की बात करते हैं, जो गार्डन है इसको डिज़ाइन किया गया है पर्शियन से इन्फ्लुएंस होकर, यानी जो पर्शियन डिज़ाइन है उसी से इन्फ्लुएंस होके होने के बाद में यहाँ पर इस डिज़ाइन को बनाया गया है। काफ़ी सारी चीज़ें पर्शियन डिज़ाइन के साथ में सिमिलर हैं, आप ऐसा कह सकते हो। ये जो गार्डन है ना, यहाँ पे कुछ डिज़ाइंस देखने को मिलते हैं, रेक्टेंगुलर और स्क्वायर शेप में डिज़ाइन होते हैं, ठीक है ना। इन गार्डन को चार प्लॉट्स में डिवाइड किया गया होता है। यहाँ पर आप देख पाओगे मुगल गार्डन का सबसे बड़ा फीचर यही है, चार अलग अलग प्लॉट्स यहाँ पे होते हैं जिसमें डिवाइड कर दिया जाता है और बीच में फाउंटेन वगैरह यानी झरना वगैरह ज़रूर से देखने को मिलता है, ठीक है ना। तो बीच में आप देख पाओगे झरना वगैरह है और ज़्यादातर यहाँ पे इस गार्डन में पानी वगैरह का ज़्यादा यूज़ किया जाता है ताकि गार्डन को थोड़ा ठंडा रखा जा सके, फ्रेशनेस वहाँ पर मेंटेन रहे, ठीक है ना। फाउंटेन्स वगैरह ज़रूर होते हैं और ये सबसे इंपॉर्टेंट फीचर है मुगल गार्डन के अंदर जो फाउंटेन वगैरह बनाए जाते हैं। दूसरा, इन गार्डन के आसपास थोड़ी सी ऊंची और मजबूत दीवारें बनाई जाती हैं, ऐसा बोला जाता है। तो और जो उनका एंट्रेंस होता है, एंट्रेंस यहाँ पर बहुत ऊंचा सा बनाया जाता है, दरवाजे वगैरह बनाए जाते हैं, दरवाज़ों पर जो नुकीले कील वगैरह होती हैं वो सब लगाई जाती हैं, है ना। कांटे जैसा होता है ना, स्पाइक जैसा, ऐसा दरवाज़ों पर लगा हुआ होता है। तो इस प्रकार का यहाँ पर डिज़ाइन होता है मुगल गार्डन्स का, तो आप ऐसा कह सकते हो। तो अभी बेसिकली जो हमारे राष्ट्रपति भवन के आगे मुगल गार्डन था उसका नाम चेंज कर दिया गया, अमृत उद्यान यहाँ पे उसका नाम कर दिया गया है। बट खाली स्टाइल ध्यान रखना, आपसे क्वेश्चन बन सकता है। एक मेन चीज़ ध्यान रखना कि भैया यहाँ पे गार्डन को चार कंपार्टमेंट में हम लोग बांट देते हैं और बीच में यहाँ पर फाउंटेन का ज़्यादातर यूज़ किया जाता है। ये गार्डन का आपको ये पिक्चर देखने को मिल जाएगा राष्ट्रपति भवन के सामने जो ये गार्डन आज के समय में प्रेजेंट है, ठीक है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़ आर्टिकल पर आते हैं। अगला आर्टिकल बात करता है ग्रीवांस अपीलेट कमेटी के बारे में। तो ग्रीवांस अपीलेट कमेटी काफ़ी ज़्यादा चर्चा में है, तो क्या है समझते हैं।
न्यूज़ क्या है? खबर यह है कि हाल ही में जो ग्रीवांस अपीलेट कमेटी है इसको बनाया गया। एक अपीलेट कमेटी यानी आप यहाँ पे अपील कर सकते हो, उस प्रकार की कमेटी को सेटअप किया है। किसने बनाया है? हमारी केंद्र सरकार ने बनाया है। क्यों बनाया है? ताकि जो सोशल मीडिया कंपनीज के रिगार्डिंग जो भी कंप्लेंट्स होती हैं उन कंप्लेंट्स को यहाँ पर डिस्कस किया जा सके, देखा जा सके, ठीक है ना। फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम से कोई कंप्लेंट्स है तो उन कंप्लेंट्स को देखा जा सके ग्रीवांस अपीलेट कमेटी में। ग्रीवांस का मतलब ये है कि आप इनसे कोई दुखी हो, आप इन इन सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से आपको कोई परेशानी हो रही है तो आपकी सुनवाई की जाएगी, ठीक है। तो वैसे जो हमारी केंद्र सरकार है इन्होंने तीन अलग अलग इस प्रकार की अपीलेट कमिटीज़ को बनाया था एक रूल के अंडर में। ध्यान रखना, जो हमने आईटी रूल लेकर आए थे ना 2021 में, इस आईटी रूल का मेजर काम क्या था? सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स हो गए, ओटीटी प्लेटफॉर्म्स हो गए, इनको रेगुलेट करना, इसके ऊपर जो कंटेंट है उसको रेगुलेट करने का काम था आईटी रूल्स का। तो आईटी रूल्स के तहत ही हमारी केंद्र सरकार ने तीन अलग अलग ग्रीवांस अपीलेट कमेटी को बनाया हुआ है। अब इस कमेटी का कॉम्पोजिशन डिस्कस करते हैं, इसमें कौन कौन होता है, मेंबर्स आपसे पूछे जाते हैं, ध्यान रखना। तो हर एक ग्रीवांस अपीलेट कमेटी में तीन मेंबर्स होते हैं। एक तो होता है चेयरपर्सन और दो होल टाइम मेंबर्स होते हैं, ठीक है ना। एक चेयरपर्सन, दो होल टाइम मेंबर्स। कितने साल तक रहते हैं? तीन साल का यहाँ पर इनका टर्म होता है। जब से यहाँ पर ऑफिस में बैठते हैं तब से तीन साल तक का इनका टर्म होता है, ध्यान रखना। नाउ ये जो ग्रीवांस अपीलेट कमेटी है ये यहाँ पर क्या करेगी, ये जो कमेटी बनाई गई है ना, ये एक वर्चुअल डिजिटल प्लेटफॉर्म है जो कि ऑनलाइन तरीके से काम करेगा। डिजिटली यहाँ पर किसी को परेशानी है, मान लो यहाँ पर उसका कोई केस गया था तो वो यहाँ पर इस पर्टिकुलर कमेटी में अपनी अपील कर सकता है, ठीक है ना। अब सपोज यहाँ पे क्या आता है, क्या होता है ना, हमने फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम, अगर इससे कोई प्रॉब्लम है तो उसके लिए ग्रीवांस ऑफिसर इनको रखने के लिए बोला है कि आपको परेशानी है तो आप उस ग्रीवांस ऑफिसर पर कंप्लेंट कर सको, कोई है इस इस कंटेंट से हमें परेशानी है, ठीक है। लेकिन मान लो यहाँ पर ग्रीवांस ऑफिसर ने जो भी अपना डिसीजन सुना दिया है उस डिसीजन के खिलाफ आप इस कमेटी में अपील कर सकोगे कि ग्रीवांस ऑफिसर ने सही डिसीजन नहीं सुनाया, आप उससे खुश नहीं हो तो आप यहाँ पे कमेटी में अपील कर पाओगे, ठीक है ना। बाकी जो अपील है ये आपकी तीस दिन के अंदर अंदर यहाँ पे सुनवाई की जाएगी और ये कमेटी, ये जो कमेटी बनाई गई है ना, यही आपकी सुनवाई करेगी अपील की, ठीक है। तो ये यहाँ पर पूरा का पूरा आपसे क्वेश्चन बन सकता है ग्रीवांस अपीलेट कमेटी को लेकर। छोटा सा आर्टिकल था, एक और छोटा सा आर्टिकल है, इसको ही फटाफट कवर करेंगे। इस आर्टिकल को वैसे आप GS paper number one important personality के साथ में लिंक कर पाओगे। बात की गई है तुलसीदास जी के बारे में। रिसेंटली तुलसीदास भी काफ़ी चर्चा में थे, तो इनको लेकर बस खाली इस स्लाइड में इतनी इन्फॉर्मेशन ध्यान रखना। क्वेश्चन बनेगा तो यहीं से बनेगा, वरना नहीं बनेगा। क्वेश्चन यहाँ पर पहली बात हम समझेंगे आखिरकार ये चर्चा में क्यों है। चर्चा में इसलिए है क्योंकि हाल ही में आपको पता होगा एक कॉन्ट्रोवर्शियल स्टेटमेंट दे दिया था स्टेट मिनिस्टर ने तुलसीदास जी के रामचरित मानस जी, रामचरित मानस को लेकर एक कॉन्ट्रोवर्शियल स्टेटमेंट आया, जिसकी वजह से यहाँ पर तुलसीदास जी चर्चा में आ चुके हैं। तुलसीदास जी की जब हम लोग बात करते हैं तो इनका जो रियल नेम है वो था राम बोला दुबे, ठीक है ना। तो रामचरित मानस इन्होंने लिखा है, बस खाली इतना पॉइंट ध्यान रखना। रामचरित मानस के लेखक कौन है? तुलसीदास जी हैं। इवन यहाँ पर जो वाराणसी के अंदर गंगा है ना, गंगा नदी के किनारे बैठकर यहाँ पर उन्होंने रामचरित मानस को लिखा था।
रामचरितमानस को लिखा गया था सिक्सटीन सेंचुरी में, सोलहवीं सेंचुरी के अंदर में। और सबसे अच्छी बात यह है कि इसको अवधी डायलेक्ट में लिखा गया है, एक आसान सी भाषा में लिखा गया है और एक ऐसी भाषा जो कि ज़्यादातर लखनऊ, प्रयागराज और अयोध्या में बोली जाती है, यहाँ के डिस्ट्रिक्ट्स में बोली जाती है। तुलसीदास जी ने यहाँ पर लॉर्ड राम जी को, राम जी की जो स्टोरी है इसको काफ़ी ज़्यादा पॉपुलराइज़ किया है। इन्होंने काफ़ी कुछ डिस्कस लिखा डिस्कस किया हुआ है, लिखा हुआ है इसके अंदर में। इवन यहाँ पे आप कह सकते हो ये जो बातें हैं बहुत ही ज़्यादा आसान भाषा में लिखी गई हैं, रीजनल डायलेक्ट में लिखी गई हैं, इस वजह से ज़्यादातर लोग अंडरस्टैंड कर पाते हैं, तो उनकी स्टोरीज़ काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर भी हैं। ठीक है, तो ध्यान रखना रामचरितमानस के लेखक कौन हैं, तो वो हैं Tulsidas ji. Next important news article पर आते हैं। तो अगले आर्टिकल में बात की गई है एससीओ फिल्म फेस्टिवल के बारे में। तो यह है शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन। इसका रिसेंटली यहाँ पर फिल्म फेस्टिवल ओपन हुआ है मुंबई के अंदर में, ठीक है ना। तो फिल्म फेस्टिवल मुंबई के अंदर ये हुआ था, इस वजह से ये रेलिवेंट है। तो समझते हैं कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को। तो Shanghai cooperation organisation film festival को ऑर्गेनाइज किया गया था नेशनल फिल्म डेवलपमेंट कॉरपोरेशन के थ्रू। ये बॉडी है हमारी फिल्म से ही रिलेटेड है। इन्होंने यहाँ पर इस पूरे के पूरे इवेंट को ऑर्गेनाइज किया, ठीक है। ये जो बॉडी है नेशनल फिल्म डेवलपमेंट कॉरपोरेशन, ये ministry of information and broadcasting के अंदर में आती है। इसका मकसद ये था कि जो भैया शंघाई कोऑपरेशन है, इसमें जो कि जितने भी देश आते हैं, नौ कंट्रीज़ आ रही हैं, नौ कंट्रीज़ यहाँ पर इसका ग्रुप है, उन सब के बीच में एक सिनेमेटिक पार्टनरशिप को बनाना, प्रोग्राम्स को एक्सचेंज करना, फिल्म मेकिंग जो टैलेंट्स हैं, यंग टैलेंट्स हैं, उनको और ज़्यादा आगे बढ़ावा देना, यह इनका यहाँ पर एक मेजर मकसद था। तो शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन जो ये फिल्म फेस्टिवल है, ये बेसिकली आप कह सकते हो कि यहाँ पर इसने काफ़ी बड़ा एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया है। इवन हमने यहाँ पर क्या देखा, कुछ फिल्म्स को सेलेक्ट किया गया यहाँ पे एससीओ के मेंबर्स के थ्रू, और उन फिल्म्स को यहाँ पे शोकेस किया गया था इस फेस्टिवल के दौरान, यानी इन फिल्म्स को दिखाया गया इस फेस्टिवल के दौरान, ठीक है। तो ये काम किसने किया है, सब एससीओ ने। तो ये आगे तुलसीदास लिखा हुआ है। तो एससीओ के बारे में डिस्कस करेंगे, आखिरकार शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन एग्जैक्टली है क्या। एससीओ एक permanent inter governmental international organisation है, मतलब एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है जहाँ पे अलग अलग देशों की सरकारें हैं जो कि आपस में मिलकर काम करती हैं। इसको हम लोग बोलेंगे एससीओ, मतलब एक ऐसी इंटरने इसको हम लोग बोलेंगे एक इंटर गवर्नमेंटल इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है ना, जहाँ पे अलग अलग कंट्रीज़ की सरकारें मिलकर काम कर रही हैं। एससीओ बॉडी को बनाया गया था साल 2001 में। इससे पहले इसको शंघाई फाइव मैकेनिज्म के नाम से जानते थे, खाली शंघाई फाइव के नाम से, क्योंकि इसके अंदर केवल पाँच कंट्रीज़ हुआ करती थी स्टार्टिंग में। बाद में साल 2001 में उज़्बेकिस्तान को यहाँ पे सबसे पहले ऐड किया गया। उज़्बेकिस्तान जैसे इसमें ऐड होता है, इसका नाम चेंज कर दिया गया, शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन कर दिया गया। शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन के दो परमानेंट बॉडीज़ हैं, एक इसका सेक्रेटेरिएट है और दूसरा यहाँ पर आप देख पाओगे एक इसका रेड करके रीजनल एंटी टेररिस्ट स्ट्रक्चर करके यहाँ पर एक कमेटी देखने को मिलेगी ताशकंद के अंदर में। अच्छा, इसका मेन सेक्रेटेरिएट कहाँ पर है एससीओ का, जरा बताओ, उसका हेडक्वार्टर मेन कहाँ पर है, नीचे कमेंट सेक्शन में फटाफट बताओ, नाम से पता चल रहा है वैसे आप बता दोगे आराम से। मेंबर कंट्रीज़ की बात करें तो उसके कौन कौन से मेंबर्स हैं, तो उसमें आ जाता है India, Kazakhstan, China, Kyrgyzstan, Pakistan, Russia, Tajikistan, Uzbekistan, Iran भी देखने को मिलेगा, ईरान को भी इसको मेंबर बनाया जा रहा है, ठीक है ना।
बाकी यहाँ पर इसके कुछ ऑब्जर्वर स्टेट्स हैं। ऑब्जर्वर में है अफगानिस्तान। आपसे कन्फ्यूजन के लिए पूछा जा सकता है कि बेलारूस इसका कौन सा मेंबर है, तो ध्यान रखना बेलारूस इसका एक ऑब्जर्वर मेंबर है, अफगानिस्तान ऑब्जर्वर है, मंगोलिया ऑब्जर्वर है, ईरान को बेसिकली अभी परमानेंट मेंबर बनाया जा रहा है, तो ईरान यहाँ पे अभी ऑब्जर्वर मत रखो इसको, ठीक है। तो अफगानिस्तान, बेलारूस, मंगोलिया इसके ऑब्जर्वर स्टेट्स हैं। बाकी यहाँ पर ये सारे के सारे मेंबर्स आपको देखने को मिल जाते हैं शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन के, ठीक है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़ आर्टिकल, अच्छा यहाँ पे कुछ भी नहीं है यार डिस्कस करने के लिए। अगले आर्टिकल पर आते हैं। इस आर्टिकल को आप जीएस पेपर नंबर थ्री एनवायरनमेंट से रिलेट कर पाओगे। बात की जा रही है ब्लैक वल्चर के बारे में। ये जो वल्चर, ये जो गिद्ध आपको दिख रहा है ना, ये ब्लैक कलर का है, है ना, इसी को हम लोग ब्लैक वल्चर बोल रहे हैं। ये ब्लैक वल्चर है, ठीक है। आखिरकार ब्लैक वल्चर चर्चा में क्यों है, आओ डिस्कस करते हैं। सबसे पहला पॉइंट, ये जो अमेरिकन ब्लैक वल्चर है, ठीक है, ब्लैक वल्चर ज़्यादातर अमेरिका में पाया जाता है, तो ये अमेरिकन ब्लैक वल्चर है, ये हाल ही में दिल्ली के एनसीआर रीजन में देखी गई है और इसको देखते ही जितने कंजर्वेशनिस्ट या बर्ड्स को देखना पसंद करते हैं वो लोग यहाँ पर चौंक गए, आखिर ऐसे कैसे हो गया, ये तो इंडिया में पाई नहीं जाती, इंडिया में कैसे दिख गई, तो बट इंडिया में दिखी है, इस वजह से यहाँ पर ये चर्चा में है। तो ब्लैक वल्चर के बारे में डिस्कस करते हैं। ब्लैक वल्चर कुछ ऐसी यहाँ पर आप कह सकते हो कि गिद्धों की प्रजातियाँ हैं जो कि खासकर नॉर्थ ईस्ट यूनाइटेड स्टेट्स में पाई जाती हैं, यूएस में, अमेरिका में, पेरू में, चिली में, उरुग्वे में, साउथ अमेरिका में, इन सब रीजन के अंदर ये ब्लैक वल्चर पाई जाती हैं, ठीक है ना, ध्यान रखना। तो यूएस के साथ साथ जो हमारा साउथ अमेरिकन वाला रीजन है, साउथ अमेरिका में खासकर उरुग्वे, सेंट्रल चिली, इन रीजन में पाई जाती हैं, ठीक है, ध्यान रखना। अब क्या होता है कि इनको दूर दूर उड़ना बहुत कम पसंद है। ये लोग ज़्यादा, ये जो बर्ड्स हैं ना, ये वाली जो वल्चर हैं, ये ज़्यादा बड़ा डिस्टेंस कवर नहीं करती हैं, लेकिन ये इंडिया में नज़र आई, इस वजह से आपको यहाँ पर थोड़ा डिस्कस कर, थोड़ा सा आपको पता होना चाहिए एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से। एक बात खाली बस खाली ये ध्यान रखना, इस ब्लैक वल्चर का आईयूसीएन स्टेटस क्या है। इसको आईयूसीएन रेड लिस्ट में हमने लीस्ट कंसर्न कैटेगरी में कवर किया है, मतलब इसकी अच्छी खासी पॉपुलेशन आज के समय में अवेलेबल है। तो आईयूसीएन में लीस्ट कंसर्न कैटेगरी में आपको ये पर्टिकुलर वल्चर देखने को मिलेगा। बात क्लियर हो गई। नाउ अब हमारा एक है एडिटोरियल, उस एडिटोरियल को भी डिस्कस करेंगे। अब एडिटोरियल इंपॉर्टेंट था तो उसको मैं बिल्कुल भी स्किप नहीं कर सकता हूँ, तो उस एडिटोरियल को हम लोग यहाँ पर कवर करने वाले हैं। कुछ कुछ एडिटोरियल्स हम लोग लिया करेंगे, उसको डिस्कस किया करेंगे। वैसे उन एडिटोरियल के जो निचोड़ हैं, छोटे छोटे पॉइंट्स हैं, वो मैं बाकी लेक्चर में ही समझा देता हूँ, आपको पता होगा, ठीक है। जो ये आर्टिकल ये बात करता है ई सिगरेट्स के बारे में, तो ई सिगरेट्स को लेकर एक आर्टिकल लिखा गया है जो कि काफ़ी ज़्यादा रेलिवेंट है। न्यूज़ क्या है उसको समझते हैं पहले। जो ई सिगरेट है ना, ये एक इलेक्ट्रॉनिक सिगरेट की कैटेगरी में आती है। ये सिगरेट इस प्रकार से होती हैं, एक तो नॉर्मल सिगरेट हो गई तंबाकू भरी हुई, ये सारी की सारी ई सिगरेट्स हो गई, इनको हम लोग इलेक्ट्रॉनिक सिगरेट बोलते हैं, ठीक है। और इवन यहाँ पर आप कह सकते हो इनके अंदर भी निकोटीन होता है। तो बोला यह जा रहा है कि ये जो ई सिगरेट्स हैं ये काफ़ी ज़्यादा खतरनाक है। इवन जो पढ़े लिखे लोग हैं ना, वो कहीं ना कहीं इनके कंजम्पशन को बढ़ा चुके हैं, वो कहीं ना कहीं यहाँ पर इस प्रकार से ये ई सिगरेट्स को कंज्यूम कर रहे हैं, खासकर ज़्यादातर पढ़े लिखे लोग, एजुकेटेड लोग, एजुकेटेड यूथ, पढ़े लिखे नौजवान, वो यहाँ पर इस आप कह सकते हो ई सिगरेट के जाल में फंसे पड़े हैं। तो ये चीज़ें यहाँ पर रिसेंटली एक स्टडी ने बताई है। तो वही हम समझेंगे ई सिगरेट क्या है, कैसे काम करता है, प्लस इसके क्या क्या हेल्थ डिसएडवांटेजेस हैं।
तो ई सिगरेट्स की बात करेंगे तो सबसे पहली बात, इसको हम लोग इलेक्ट्रॉनिक निकोटीन डिलीवरी सिस्टम के नाम से जानते हैं। मतलब ये इस फॉर्म की सिगरेट्स हैं, एंड्स के नाम से इसको जाना जाता है, क्योंकि यहाँ पर निकोटीन देखने को मिलेगा, लेकिन एक इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में निकोटीन है जो आपके नॉर्मल सिगरेट्स में वही इसमें भी है। तो अगर, क्योंकि कुछ लोग क्या करते हैं ना, नॉर्मल अगर यहाँ पर उनको सिगरेट की स्मोकिंग की लत है तो उसको छोड़ने के लिए ई सिगरेट्स को अपना लेते हैं, लेकिन यहाँ पर ई सिगरेट की वजह से वो लत छूटती नहीं, क्योंकि इसमें भी निकोटोन निकोटीन वगैरह देखने को मिलता है। फिर इसका कंजम्पशन बढ़ा देते हैं, उसके बाद वापस से सिगरेट पर पहुँच जाते हैं। दूसरा, यहाँ पे कुछ नए नए लोग होते हैं, है ना, वो लोग यहाँ पर पहले इसको यानी कि ई सिगरेट्स को जो है ये कंज्यूम करना स्टार्ट करते हैं, धीरे धीरे यहाँ पर उनकी लत बढ़ जाती है, फिर यहाँ पे नॉर्मल सिगरेट्स को पीना स्टार्ट कर देते हैं। तो ऐसा यहाँ पर ई सिगरेट्स में देखने को मिलेगा, ठीक है ना। तो आप ऐसा कह सकते हो। बाकी इसमें मतलब कुछ जलाना वलाना नहीं है, आपके पास में बस खाली ई सिगरेट, उसके अंदर एक बैटरी वगैरह लगी हुई है, उसके अंदर कोई सोल्यूशन देखने को मिलेगा, उसी को यहाँ पर इनहेल किया जा रहा है। तो वो जो मेन सोल्यूशन होता है ना, उसके अंदर निकोटीन वगैरह मिला हुआ होता है। निकोटीन के साथ साथ प्रोप्लेन और साथ ही साथ में ग्लाइकोल भी देखने को मिल जाता है। ग्लाइकोल जो कि बहुत ज़्यादा खतरनाक है, ठीक है। ये आप देख पाओगे ई सिगरेट हुआ, इसमें एक एलईडी लाइट होती है, है ना, जो कि बताती है हाँ ये सिगरेट ऑन है। देन उसके बाद में लिथियम आयन बैटरी लगाई गई है, इसको रिचार्ज कर सकते हो, है ना। फिर उसके बाद में कंट्रोल सिस्टम वगैरह यहाँ पे लगाया हुआ है, एटोमाइज़र लगाया गया है। देन उसके बाद में एक कार्टेज, ये एक मेन कार्टेज है, रिप्लेसेबल कार्टेज, इस कार्टेज को हटा सकते हो, यही एक मेन फ्लेवर है, ठीक है ना। यहाँ पर ये फ्लेवर लिक्विड होता है इस कार्टेज के अंदर में, जहाँ पे प्रोपलिन, ग्लाइकोल और निकोटीन वगैरह भरा पड़ा होता है, ठीक है। यहाँ पर एक हीटिंग कॉइल भी लगा हुआ होता है जो कि यहाँ पर इसको गर्म कर रहा होता है। ये माउथ पीस है, यहाँ से जो है इसको पिया जाता है। बट यहाँ पे आप कह सकते हो कि ये कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा खतरनाक है किसी भी पर्सन के लिए, ऐसा यहाँ पर बोला जा रहा है। बट जो यूथ है वो इसके चपेट में आए हैं, इसको लेकर कुछ आर्टिकल्स अभी रिसेंटली पब्लिश हुए। अब बात ये आती है, क्या ई सिगरेट्स को कंज्यूम करने से कोई हेल्थ रिस्क है, हमारी हेल्थ ख़राब हो सकती है? बिल्कुल ख़राब हो सकती है, क्योंकि यहाँ पर इसके अंदर जो सोल्यूशन का यूज़ किया गया है उसके अंदर निकोटीन है, और अगर निकोटीन है तो नॉर्मल सिगरेट और ई सिगरेट में कोई ज़्यादा फ़र्क, कोई ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, ठीक है ना। तो ये भी कहीं ना कहीं एक हाईली एडिक्टिव सब्सटेंस है, ये कहीं ना कहीं आप इसको लगातार कंज्यूम करोगे तो सिगरेट जितना ही इसकी भी लत लग सकती है। हेल्थ रिस्क में बात करें तो निकोटीन कहीं ना कहीं एक इंसान के लिए काफ़ी ज़्यादा खतरनाक होता है। निकोटीन की वजह से इंसानों में ट्यूमर ग्रोथ होने लगती है, इससे कैंसर बनने लगता है। डब्ल्यू एच ओ के अकॉर्डिंग बात करें तो कुछ ई सिगरेट्स के अंदर जो इस सोल्यूशन का यूज़ किया गया है ना, ये बहुत सारे जहर छोड़ता है इंसान के अंदर, वही जहर पहुंचता है, इससे इंसान की मृत्यु भी हो सकती है। तो इस वजह से काफ़ी सारी ई सिगरेट्स यहाँ पर इंडिया में बैन कर रखे हैं। पता है एथिकल डायलेमा क्या है? लोग पता है इसके बारे में क्या सोचते हैं? लोग उसको सिगरेट को यानी स्मोकिंग को छोड़ने के लिए इसको अपना लेते हैं और फिर इसकी लत में आ जाते हैं, और उसके बाद वापस से जब सिगरेट पे लौटते हैं तो उनकी लत और ज़्यादा बढ़ी हुई होती है। तो ये एथिकल डिलेमा है। लोगों का बस खाली कहना है कि हाँ भाई ये मदद कर सकता है स्मोकिंग को छुड़वाने में, लेकिन ऐसा कभी नहीं होता। ये स्मोकिंग की आदत डलवाने में मदद कर सकता है, छुड़वाने में मदद नहीं कर सकता, ठीक है। काफ़ी सारी चीज़ें बिल्कुल सिमिलर हैं नॉर्मल सिगरेट से, इस वजह से ई सिगरेट्स को हमने बैन भी कर रखा है। आई होप आपको यहाँ पर ये जो बातें हैं काफ़ी अच्छे से समझ में आ चुकी हैं। तो एक आर्टिकल था जो कि मेन था, हमने इसको डिस्कस कर लिया।
नेक्स्ट, अब हमारा समय है प्रीलिम्स रैपिड फायर के क्वेश्चंस को कवर करने का। जो भी आपने इस लेक्चर से सीखा है, जो भी पढ़ा है, अब उसकी टेस्टिंग करेंगे कि आपने कितना कुछ सीखा है, कितना कुछ आपको याद है, ठीक है ना। चलो एक एक करके पहले मैं आपको सारे क्वेश्चंस बताऊंगा, उन क्वेश्चंस के आंसर आपको नीचे कमेंट सेक्शन में देने हैं, फिर एट द लास्ट मैं सारे क्वेश्चंस के आंसर्स भी आपको बता दूंगा, ठीक है ना। चलो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले क्वेश्चन से। हमारा जो पहला क्वेश्चन है ये बात करता है एशियन गोल्डन कैट के बारे में। अभी थोड़ी देर पहले डिस्कशन हमने किया था। एशियन गोल्डन कैट को लेकर आपको दो स्टेटमेंट्स दिए गए हैं, बताना है कौन सा स्टेटमेंट सही है। पहला स्टेटमेंट, ये एक मीडियम साइज की कैट है जो कि केवल और केवल केवल और केवल इंडिया के वेस्ट बंगाल में पाई जाती है। दूसरा स्टेटमेंट, इस एशियन गोल्डन कैट को हमने आईयूसीएन में एंडेंजर्ड लिस्ट में रखा है। बताओ कौन सा स्टेटमेंट सही है। Option A one only, option B two only, option C दोनों सही या फिर ऑप्शन डी दोनों के दोनों गलत हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। अगला क्वेश्चन बहुत ही सिंपल सा, इसका आंसर सभी को देना है और सही देना है। क्वेश्चन क्या है, नमदपा नेशनल पार्क हाल ही में न्यूज़ में देखने को मिला है, बताओ कौन से राज्य में यह स्थित है? नागालैंड, असम, अरुणाचल प्रदेश या फिर वेस्ट बंगाल। फटाफट इसका सही उत्तर दो। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन बात करता है महादई नदी के बारे में। तो महानदी महादई नदी को लेकर दो स्टेटमेंट्स दिए गए हैं, बताओ कौन सा स्टेटमेंट सही है। पहला स्टेटमेंट, महादई नदी निकलती है वेस्टर्न घाट्स में, खासकर महाराष्ट्र के नासिक डिस्ट्रिक्ट से। क्या ये सही बात है? महाराष्ट्र के नासिक डिस्ट्रिक्ट से ये महानदी महादई नदी निकलती है, पहली पहला स्टेटमेंट। दूसरा, सलीम अली बर्ड सेंचुरी, ये महादई नदी पर एक आइलैंड है कोराव, उसी आइलैंड पर यह बर्ड सेंचुरी स्थित है। बताओ कौन सा स्टेटमेंट सही है? Option A one only, option B two only, option C दोनों सही या फिर ऑप्शन डी दोनों के दोनों गलत हैं। नाउ अगले क्वेश्चन पर आते हैं, बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, इसका आंसर भी सभी को देना है। जतर देवल टेम्पल के बारे में डिस्कशन किया गया है, यह टेम्पल हाल ही में चर्चा में देखने को मिला है, बताओ कौन से राज्य में यह स्थित है? ओडिशा, असम, कर्नाटका या फिर West Bengal. Now next question पर आते हैं, मुगल गार्डन्स के बारे में यहाँ पर चर्चा की गई है। तो मुगल गार्डन्स को लेकर आपको दो स्टेटमेंट्स दिए गए हैं, बताना है कौन सा करेक्ट है। पहला स्टेटमेंट, मुगल गार्डन का जो डिज़ाइन है वो पर्शिया से इन्फ्लुएंस किया गया है, ठीक है ना, पर्शियन से इन्फ्लुएंस हुआ हुआ ये डिज़ाइन है और बाहर की बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर पर्शियन से इन्फ्लुएंस होकर उस गार्डन के अंदर इंप्लीमेंट कर रखी हैं। दूसरा, ये जो गार्डन है ये फॉर्मल होते हैं स्टाइल में, इनका डिज़ाइन रेक्टेंगुलर और स्क्वायर शेप में देखने को मिलता है। बताओ कौन सा स्टेटमेंट सही है? Option A one only, option B two only, option C दोनों सही या फिर ऑप्शन डी दोनों के दोनों गलत हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बात करता है ग्रीवेंस अपीलेट कमेटी के बारे में। तो ग्रीवेंस अपीलेट कमेटी को लेकर आपको दो स्टेटमेंट्स दिए गए हैं, बताना है कौन सा स्टेटमेंट सही है। पहला स्टेटमेंट, इस कमेटी को बनाया गया है इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी रूल्स 2021 के तहत। दूसरा, जो कमेटी है इसके एक चेयरपर्सन होते हैं और बाकी इसका कोई मेंबर्स नहीं होता, केवल और केवल चेयरपर्सन होता है। क्या ये सही बात है? बताओ कौन सा स्टेटमेंट सही है। Option A one only, option B two only, option C दोनों सही या फिर ऑप्शन डी दोनों के दोनों गलत हैं।
नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन बात करता है शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन के बारे में। तो एससीओ के रेफरेंस में आपको दो स्टेटमेंट्स दिए गए हैं, बताना है कौन सा सही है। पहला स्टेटमेंट, ये एक permanent inter governmental international organisation है। दूसरा, अफगानिस्तान इसका एक फुल टाइम मेंबर कंट्री है। बताओ कौन सा स्टेटमेंट सही है। Option A one only, option B two only, option C दोनों सही है, या फिर ऑप्शन डी दोनों के दोनों गलत हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। अगला क्वेश्चन बात करता है अमेरिकन ब्लैक वल्चर के बारे में। तो अमेरिकन ब्लैक वल्चर को लेकर अगेन आपको दो स्टेटमेंट्स दिए गए हैं, बताना है कौन सा सही है। पहला स्टेटमेंट, अमेरिकन ब्लैक वल्चर केवल और केवल साउथ अमेरिका में पाया जाता है। दूसरा स्टेटमेंट, आईयूसीएन रेड लिस्ट के अंदर में इसको लीस्ट कंसर्न कैटेगरी में रखा गया है। बताओ जी कौन सा स्टेटमेंट यहाँ पर बिल्कुल सही है। तो ये थे आज के हमारे कुछ क्वेश्चंस। आई होप गाइज आप लोगों ने इसको अच्छे से अटेम्प्ट किए होंगे। अब फटाफट हम लोग इनके आंसर्स को देखेंगे, फिर उसके बाद में करना क्या है, आपको अपना जितना भी स्कोर है वो नीचे कमेंट सेक्शन में लिखना है। ना केवल स्कोर, साथ ही साथ में आपने कितने क्वेश्चन सही किए हैं उनके आंसर्स नीचे कमेंट सेक्शन में लिखने हैं, ठीक है। चलो आखिरी क्वेश्चन से हम आंसर को देखना स्टार्ट करते हैं। तो अमेरिकन ब्लैक वल्चर को लेकर आपसे सवाल पूछा गया था। स्टेटमेंट पहला दिया गया था कि ये केवल साउथ अमेरिका में पाया जाता है, बिल्कुल गलत बात है। क्यों गलत बात है? क्योंकि साउथ अमेरिका में चिली, पेरू, चलो ठीक है वो साउथ अमेरिका के हैं, साउथ अमेरिका में पाया जाता है, ठीक है, लेकिन साउथ अमेरिका के साथ साथ मैंने बोला था यूएसए यानी अमेरिका, नाम ही इसका अमेरिकन ब्लैक वल्चर है, तो क्या साउथ अमेरिका में पाया जाएगा केवल? और खासकर यूएसए में भी मेजरली यहाँ पे पाया जाता है, यानी कि नॉर्थ अमेरिका में भी पाया जाता है। इस वजह से स्टेटमेंट वन हमारा गलत है। स्टेटमेंट टू की बात करें तो बिल्कुल आईयूसीएन में इसको लीस्ट कंसर्न कैटेगरी में रखा गया है, यानी कि अच्छी खासी पॉपुलेशन आज के समय पर इस अमेरिकन ब्लैक वल्चर की अवेलेबल है। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया था शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन को लेकर। तो पहला स्टेटमेंट है ये एक permanent inter governmental international organisation है, बिल्कुल सही बात है, क्योंकि यहाँ पर एक ये इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है, जितने भी मेंबर्स इसके अंदर में हैं वो आपस में मिलकर काम करते हैं। दूसरा, अफगानिस्तान इसका एक फुल टाइम मेंबर है, बिल्कुल गलत बात। अफगानिस्तान, बेलारूस, मंगोलिया इसके फुल टाइम मेंबर नहीं है, केवल और केवल ऑब्जर्वर स्टेट्स हैं, ध्यान होगा। तो ऑप्शन ए हमारा हो जाता है बिल्कुल सही। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। अगला क्वेश्चन बात करता है ग्रीवांस अपीलेट कमेटी के बारे में। तो ग्रीवांस अपीलेट कमेटी के रेफरेंस में जो दो स्टेटमेंट थे, पहला स्टेटमेंट बोलता है कि हमने इस कमेटी को बनाया है इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी रूल्स 2021 जो अमेंडमेंट हुआ था उसके तहत, बिल्कुल सही बात है। दूसरा, इस कमेटी के पास में एक चेयरपर्सन होता है, कोई मेंबर नहीं होता, ये गलत बात है। आपको पता है एक चेयरपर्सन होते हैं और दो फुल टाइम मेंबर्स होते हैं, तो तीन मेंबर्स यहाँ पे होते हैं, तो इस वजह से ऑप्शन टू हमारा हो जाता है सही। सॉरी, ऑप्शन टू हमारा <laughs> गलत है, हमारा केवल और केवल वन वाला सही है, क्योंकि यहाँ पर एक चेयरपर्सन और दो अलग से फुल टाइम मेंबर्स होते हैं, ठीक है। आगे आते हैं। उसके बाद में मुगल गार्डन्स को लेकर आपसे क्वेश्चन पूछा गया। तो मुगल गार्डन्स को लेकर जो पहला स्टेटमेंट बोलता है कि भैया ये पर्शियन स्टाइल से इन्फ्लुएंस है, बिल्कुल सही बात है। दूसरा, फॉर्मल इन स्टाइल होते हैं, रेक्टेंगुलर स्क्वायर प्लॉट्स होते हैं, बिल्कुल सही बात है, मैंने आपको प्लॉट्स दिखाए भी थे वो, तो इस वजह से ऑप्शन सी हमारा सही है, both one and two is the correct answer.
अगले क्वेश्चन पर आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बात करता है जतर देवल टेम्पल के बारे में। तो जतर देवल टेम्पल हाल ही में न्यूज़ में देखने को मिला है, कौन से राज्य में स्थित है? तो सही उत्तर है option number D West Bengal. West Bengal के कौन से डिस्ट्रिक्ट में है, ज़रा नीचे कमेंट सेक्शन में उस डिस्ट्रिक्ट का नाम बताओ, इंपॉर्टेंट है वो। फिर उसके बाद में आपसे क्वेश्चन पूछा गया महादई नदी को लेकर। तो महादई नदी के रेफरेंस में दो स्टेटमेंट हैं। पहला स्टेटमेंट मतलब सॉरी कौन सा स्टेटमेंट सही है? पहला कि ये महाराष्ट्र के नासिक डिस्ट्रिक्ट से निकलती है नदी, गलत बात है। मैंने बताया था कर्नाटका से स्पेशली निकलती है, ना कि महाराष्ट्र के नासिक डिस्ट्रिक्ट से, तो पहला स्टेटमेंट हो गया गलत। दूसरा स्टेटमेंट, महादई नदी के जो आइलैंड है कोराव, वहाँ पर सालिम अली बर्ड सेंचुरी भी स्थित है, बिल्कुल सही बात है, तो हमारा option B is the correct answer. अगले क्वेश्चन पर आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा गया था नमदफा नेशनल पार्क के बारे में। नमदफा नेशनल पार्क हाल ही में न्यूज़ में देखने को मिला है, कौन से राज्य में स्थित है? तो ऑप्शन सी अरुणाचल प्रदेश के अंदर में स्थित है, क्योंकि यहाँ पर एक बटरफ्लाई नोबल्स हेलन बटरफ्लाई पाई गई है जो कि भारत में पहली बार देखने को मिली है। फिर अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया था एशियन गोल्डन कैट को लेकर। एशियन गोल्डन कैट को लेकर दो स्टेटमेंट थे। पहला स्टेटमेंट, ये एक मीडियम साइज की कैट है जो कि एंडेमिक है to the Indian state of West Bengal, यानी केवल और केवल वेस्ट बंगाल में पाई जाती है। ऐसा है क्या? नहीं, आपको पता है साउथ ईस्ट एशिया वाले रीजन हो गया, चाइना हो गया, इन सब देशों के अंदर भी ये पाई जाती है, ना केवल इंडिया के अंदर में। ठीक है, तो पहला स्टेटमेंट हमारा हो जाता है गलत। दूसरा स्टेटमेंट, इसको आईयूसीएन में एंडेंजर्ड कैटेगरी में रखा गया है, ये गलत बात है, ऐसा नहीं है। ठीक है, इसको हमने आईयूसीएन लिस्ट में कहाँ पे रखा हुआ है? इसको हमने आईयूसीएन में नियर थ्रेटेंड कैटेगरी में रखा हुआ है, ना कि एंडेंजर्ड में। That is why option two जो है हमारा, सॉरी स्टेटमेंट टू है वो भी गलत है। तो हमारा कौन सा सही हो गया? ऑप्शन नंबर डी, ना स्टेटमेंट वन सही है ना टू सही है, तो neither one nor two is the correct answer. तो ये था हमारा पूरा का पूरा एनालिसिस। आई होप गाइज आपको मज़ा आ चुका होगा। ज़रा कितने क्वेश्चन सही किए हैं नीचे कमेंट सेक्शन में नंबर लिखो और अपने आंसर नीचे कमेंट सेक्शन में भी यार कॉपी पेस्ट कर दिया करो, है ना। कमेंट में लिख दोगे तो ज़्यादा बेहतर रहेगा, पता चलता रहेगा कौन कौन यहाँ पर रेगुलर बेसिस पर इन क्वेश्चंस को अटैम्प्ट कर रहा है। ठीक है, चलो फिर करते हैं हम लोग अपने इस लेक्चर को समाप्त और मिलते हैं आप लोगों से अगले वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।